दोस्तों, आज की ए छोटी सी कहानी बाप बेटी की हृ्द इस पर्शी कहानी है जो आपके दिल को चुजाएगी और उसका अंद आपको हमेशा याद रहेगा. 4. Daughter Story बाप बेटी की एक रिदिस पर्शी कहानी? बाप बेटी की कहानी? ये कहानी एक बाप और उसकी पांच साल की बेटी की है एक बार बाप ने अपनी इस मासून बच्ची को सक्ट पनिश्मेंट दी क्योंकि उसने एक कीम्ती रैपिंग पेपर खराप कर दिया बाप अपनी बेटी से नफरत करता था ऐसा नहीं था मगर आर्थिक हालत काफी तल्ग थे इसलिए बच्ची ने किये चोटे से नुकसान से बाप ज्यादा गुस्सा हो बया बेटी ने एक बाप्स को रैपिंग पेपर से सजा कर क्रिस्मस ट्री के पास रख खा था बच्ची बेचारी दुखी होकर सो गई अगले दिन सवेरे बच्ची सब भूल गई और उठकर सबसे पहले वो बॉक्स लेकर अपने पापा के पास गई वो बॉक्स पापा को देते हुए बोली पापा ये गिफ्ट मैं आपके लिए लाई हूँ बेची का अपने प्रती प्यार देखकर बाप को खुद के द्वारा की गई ज्यात्ती का अफसोस हुआ लेकिन बॉक्स को खोलते ही बाप का पारा फिर से चग गया क्योंकि बॉक्स में कुछ भी नहीं था बाप ने बेची की तरफ गुसे से देखा और चिला कर बोला ये क्या है तुम मेरे साथ मजाग कर रही हो या तुम्हें पता नहीं है कि जब किसी को गिफ्ट का बॉक्स देते हैं तो उसमें कुछ रखखा भी जाता है बच्ची की आँखें आंसों से भर गई उसने अपने पापा की आँखों में देखा और डरते हुए बोली पापा ये खाली नहीं है मैंने उसमें धेर सारी कीसीस पप्याग भरी है सिर्फ आप के लिए फिर से एक बार बेची की मासूमित और प्यार ने बाप के गुसे को पूरी तरह कुछ चल दिया बाप ने अपनी बेटी को गले से लगा लिया और फुट फुट कर रो पड़ा और बेटी से माफी मानने लगा बेटी ने बाप के आशू पोचे और बोली पापा मैं जानती हूँ कि आप परेशान है इसलिए मैंने आपको इस बॉक्स में खूप सारी पप्या दी है जो आपको हिम्मत देगी कहते है कि इस बाप ने अपनी पूरी जिंदगी उस गिफ्ट बॉक्स को अपने सिर्हाने रखा जब जब वो जीवन में निराशा होता या हिम्मत हार जाता तब उस बॉक्स को खोल कर एक कालपनिक किस जो उसकी छोटी मासूम बेटी के द्वारा दी गई थी को लेता और उसे नई हिम्मत नई आशा मिलती हाँ ये सच है कि जिंदगी सब के लिए इतनी आसन नहीं होती जीवन में परेशान या निराशाएं असफलताएं नकारात मिक्ताय आती जाती रहती है लेकिन भगवान ने हमें एक अनकंडीशनल गिफ्ट बॉक्स दोस्तों भाई बहन मता पिता या साथी के रूप में दिया है जो हमें समय समय पर हिम्मत और अक्रामकता भरे विचार देते हैं और यह अहसास भी कराते हैं कि जीवन में उनसे ज्यादा कीनती और जरूरी और कुछ भी नहीं है दोस्तों बेजी का अपने पापा के प्रती प्यार देखकर आपका भी दिल भर आया ना